स्वागत है आप सभी का एक और नहीं वीडियो में और आज के इस वीडियो में मैं लेखे हैं हम एक और नहीं PCBuild के वीडियो जो के होगी एक 30 to 35 के वाली PCBuild तो 30 to 35 के इसलिए क्योंकि जो price fluctuations होते है market online prices में वो काफी ज्यादा आजकल हो रहे हैं इस वह से मैंने इसका बिल्ड का बज़ेट रखा 30 to 35 के इस समय पे जो इसका बिल्ड का पूरा और और कॉश्ट बनेगा वो आपको बताये दूंगा लेकिन हाँ fluctuate हो सकता है इसलिए एक दो हजार में आये उपनेशे कर सकते हो आप तो आप 35 रुपी लेकिन आज के जमाने में अगर एक बंदा गेमिंग करना चाहता है और अच्छे 60 fps पाना चाहता है अच्छे अच्छे फ्रेमरेट 60 fps medium to high settings पे अब में चल जाए गाराम से चलाना चाहता है तो हाँ चला सकता है तो 30 कम से कम 30,000 रुपीज आपको चाहिए अगर आपको एक अच्छा PC बिल्ड करना है 30 to 35 K के अंदर तो आज के ये वीडियो आपके लिए मैंने पहले भी 15,000 का बिल्ड डाला था तो आप भी चे सकता है यह वो PC नहीं दे पाएगा यह मेरी एक्षियोरिटी है तो अगर हम अपने कॉम्पोनेंट के बात कर लें तो यहां पर जो हम पहला कॉम्पोनेंट यूज कर रहे हैं वह हमारा प्रोसेसर में हमने चूज किया है यहां पे AMD का R3 1200 के साथ हम इस बेल्ड में गया है य यहां पे AMD Ryzen 3 2200G के साथ या तो हम जा सकता है आए 38 जनरेशन के साथ लेकिन हम नहीं गए क्योंकि उसमें इंटेग्रेटर ग्राफिक्स हैं और वह थूड़ा सा ओवरप्राइस मुझे नहीं है उसकी जैसी उसमें जैसे स्पैसिफिकेशन है उसके हिसाब से वह उतने प्र अब प्रोसेसर लेने जाओ गए तो उनों के परफॉरमेंस सेम है आर 31200 और आर 32200 के परफॉरमेंस आपको दोनों के सेम मिजती है तो आप क्यों 3-4000 रुपा एक्स्ट्रा दोगे से ग्राफिक्स के लिए ग्राफिक्स कार्ड तो हम अलग से लगी रहें इसमें तो मुझ और अगर आप इसे बूस्ट करते हो तो 3.40 GHz से ग्याती है माक्स बूस्ट माक्स बूस्ट अगर आप करना चाहूँ अच्छे कूलर के साथ तो आप इसे 3.7 या 3.8 तक ले जा सकते हो खीज़के आप प्रोसेसर है और इसकी पाउर कंजप्शन की बात करें तो यह 220 वोल्ट यानि की 65 वाट लेता है तो मतलब उतना ठीक है मतलब अब आप क्या उम्मीद कर सकते हो एक सास्ते से प्रोसेसर है जो कि आपको अच्छी प्रोफामेंस दे तो इस प्रोसेसर की कॉस्ट आती है 5300 रुपीज और यह था हमारे बिल्ड का पहला कॉंपोनेंट दूसरे कॉंपोनेंट की बात करें अगर तो हमारे पास हमारा मदर बूर्ड मदर बूर्ड में हमने चूज किया यहां पे यहां से के A320 M Pro Motherboard A320 M Pro Motherboard है और आप यहां पे आपको मिलता है यह बेस्ट और इसमें DDA4 की रैम लगती है यह फोर सॉकेट है हमारा प्रोसेसर भी एम फोर सॉकेट है दोनों अराम से काम करेंगे तो इंफेट बैटेगा एक नम और आपको गए तो मैं इसकी पीछी बिल्ड की वीडियो ले आऊंगा और उसमें बिल्ड करके दिखा दूँगा और यह वीडियो जो आप देख रहों इसके लास्क में आपको कुछ बैंचमार्क मिलेंगे देखने को कुछ गेम्स के इस पबजी पीसी पबजी मोबाइल और फॉर्ट नाइट ऐसे कुछ गेम्स के आपको बैंचमार्क मिलेंगे तो आप उसे हैं इन कहीं भी तूटो के आपको 4000 रुपीस तक आराम से नहीं जाएगा मुलता हमारा से आराम से नहीं जाएगा तीसरी कॉंपनेट जो हमारा है रैम में हमने चूज की एक हाई फ्रिक्वेंसी वाल रैम क्योंकि अगर आप राइजन बिल्ड कर रहे हो ना आपके लिए य कोरसेयर की एक्स विंजेंस 16 जीबी की रैम के साथ जारा हूँ जो की आठ आठ जीबी की दो स्टिक आएगी तो अभी इसकी 3000 मेगा हर्ट्स की मेमोरी है और इसकी कोस्ट की बात करें तो यहां पर 3600 रुपीस की पर स्टिक कोस्ट पड़ती है तो अगर हम और और कोस्ट ल क्योंकि मैंने एक एमजान पर कॉम्बो देखा था जो की यहां पर मैंने 3,000 मेगा हर्ट्स की है और दो अलग स्टिक्स खरी दी है तो 7,200 रुपीस में मुझे दूनों का कोस्ट और 16 जीबी है आपको पस तो आराम से आप चला सकते हो बॉटलनेक बिल्कुल भी नहीं करेगा और जो मैंने यहां पर प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड जो भी उसके है कोई भी बॉटलनेक नहीं करने वाला है तो बस और अगर हम आ जाएं इसकी प्राइस नहीं बताई चुका हूँ तो अगर हम अपने अगले कॉंपनेंट की तरह बढ़ते हैं तो अगर हमारा अगला कॉंपनेंट है हमारा ग्राफिक्स कार्ड ग्राफिक्स कार्ड हमारे मिलब कंप्यूटर का मिलब एक तरह से आप कह सकते हैं अगर गेमर करना मदब एक चान होती है गेमर की उसके बिना कहा से होगी तो ग्राफिक्स कार्ड में हम यहां फाइफ वाल वेरियंट है और यहां पर वीराम आपको 4GB आपको पूरी देखने को मिल जाती है और एक क्रियेटर है यूट्यूब पे उनका चैनल है ट्रेकड्रीम्स यहां पर एक चैनल है तो उसमें आप जाओ उनके चैनल का लिंक है आप उने चाहिए सब्सक्राइब कर द हैं तो वहां पर जाके आप यह खरीज सकते ग्राफिक्स काड्स साथ यार 500 रुपर में काफी अच्छा ग्राफिक्स काड्स है और आप इसकी यूट्यूब पर रिव्यू चेक करो आपको बसे पता ही होगा है आप गेविंग करते होगे कि 1050 Ti कितना तगड़ा ग्राफिक् प्रेसिफिकेशन है क्या चीज है मैं बसे आप बिल्ड आपको बता रहा हूं इसके जो क्यूड़ा कोर्स हैं उस सब मैं नहीं बता रहा हूं अगर कहोगा पूरा एक डिटेल वीडियो इस बिल्ड की ले आउंगा इसकी जब एक पूरी वीडियो बेंचमार्क परेगी थोड़े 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 वेंचमार्क सुने वाले लेकिन वह बाया कोगे तो मैं पूरा एक ले आउंगा अलग से तो बात का बात में देखेंगा अगर आप अगर आपको चाहिए तो मुझे एमेल कर दो या तो एमेल में ने निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिय लेगा नहीं तो हाड़ ड्राइब में यहां पर उसका ने डबूड़े की ब्लू एक टीबी 7200 वाली वाली वाला बैरियंड तो यहां पर यह मेरी फेवरेट है सबकी फेवरेट हाड़ ड्राइब है अगर आप किसी से भी पूछो कि आपको कौन सी हाड़ ड्राइब अच् अगर इसकी प्राइब करने तो यह आपको आफ लाइन ऑल्लाइन कहीं भी आप देखोगे आपको 3000 रुपे तक आर राम से मिलेगी हमारा अगरा प्रोड़क्त जो कि मैं मानता हूं सबसे मेन प्रोड़क्त होता है एक पीसी का तो इस पीसी में जो हमारा मेन प्रोड़क्त है वो है हमारा PSU Power Supply Unit SMPS जो भी कहलो यहां पर हम यूज करे Corsair का VS 450 耐ंएंव होने वाली है इस विल्ड के लिइए क्योंकि देखो चूमारा GRAPHICS काड इस में ऑस्सक्राइब देनी नहीं है और supply के prices काफी fluctuate हो रहा है आजकल मैंने देखा है कि मतलब अभी यह PS450 Amazon पे भी कुछ दिन पहले 2200 रुपए या 300 रुपए के भी रही थी अभी इसका price होगे 2500 रुपए तो काफी fluctuation हो रहा है तो अगर हम अपने आखरी component की बात करें जो कि हमारा एक optional product है मैं तो suggest करूँगा कि आप 100% इसे add करो कि जो हमारा build होने वारा 35K का budget है तो उसमें से काफी पैसे बच रहे हैं आपके तो मैं तो काफी suggest मैं तो 100% suggest करना चाहता हूँ कि आप यह SSD एक add करो डबूडी की green 240GB 120GB मत करो क्योंकि इसमें खली windows भरोगे और दोचा सब्सक्राइब भरोगे आपका भर जाएगा लेकिन मैं तो कहता हूँ आप 240GB की SSD खरीदो 25 रुपए की डील में चल रही है कुजिन पैल इसका प्राइस था 3032 रुपए अभी इसकी प्राइस घटके चुकिए 25 रुपए आपको offline देखोगे तो थोड़ा सा हो सकता है ज्यादा मिले क्योंकि Amazon पे sale है भी तो इस वह से 25 रुपए की है तो आप offline देखोगे तो आपको थोड़ी मैंगी मिल सकती है या तो कोई अच्छी शॉप होगी वह आपको जानता होगा तो 100-200 रुपए डिसकाउंट कर देगा तो आपको और अच्छी डिल मिल जाए अपने और अमांट की बात करें तो हमारा पहला प्रोड़क्त होता है 5300 जो की आता है हमारा प्रोसेसर राइजन 3-1200 और दूसरे प्रोड़क्त की बात करें तो हमारा वह है मदर बूर्ड जो की 4000 का पड़ता है MSI 20M PRO मदर बूर्ड राम कोर्सेयर की वेंजिन्स वेंजिन्स LPX 16GB की किट तो वह हम भी 7200 की पढ़ती है और अपने ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो 7500 रुपर 3000 रुपीज की और पाउर सप्लाइ यूनिट है हमारा 2500 रुपए का कोर्सेयर वेस 450 और हमारा SSG आती है हमारी WD ग्रीन 240 GB 25 रुपए की तो अगर हम overall amount total amount की बात करें तो हमारा 3500 रुपए इसका total amount हो रहा है तो आप जाओ तो इसके साथ जाओ अच्छा काफी काफी अच्छा है तो अब यार मैं वीडियो को end करता हूं और कुछ आपको benchmarks के बाद देखने को मिलेगा तो यार पूरा benchmarks देखके जान और यार वीडियो को like कर देना अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe कर देना और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूना क्या कि आपके दोस्त भी इस build को करें शेयर कर दो comment कर दोकर आपको कोई भी solutions या फिर queries हो या फिर आप मुझे email भी कर सकते हो तो तब तक के लिए जाहें बंदे and take care कि अज्ड़ाय तो से ठाहिए। झाल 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 झाल